Namaskar Doston, इससे पहले के वीडियो में जो है मैंने unemployment के बारे में डिटेल में अलग-अलग पॉइंट को अलग-अलग वीडियोस में डिस्कस किए थे। इस वीडियोज़ में है जो है मैं उन सारे पॉइंट्स को जो है एक कंपाइल करके एक जगह इस वीडियो में बनाऊंगा, लेकिन वो शॉर्ट में होंगे। बेसिक ऊपर ऊपर से मैं आपको हर पॉइंट एक बार इस पर समअप कर दूंगा। तो unemployment in India, जो कि ये अभी सबसे बड़ा बीमारी है India में और इसे दूर करना बहुत ज़रूरी है। तो इसके बारे में ये हम और आप सब जानते हैं unemployment की क्या स्थिति है भारत में, बहुत ही बदतर हालत है। और हमारे भारत में एक कल्चर भी है, जो एक कमाता है तो उसके पीछे पांच खाने वाले होते हैं। तो ये एक जो कमाने वाले होते हैं उस पे एक बहुत बड़ा बर्डन आ जाता है, जो वो उसको अगर काम फिर ना मिले तो उसके पीछे अकेला उसको तो तकलीफ़ होता ही है, उसके साथ साथ जो है उसके फैमिली जो हैं, सपोर्टिंग पर्सन जो हैं, उनको भी तकलीफ़ होता है। तो चलिए इसके बारे में जो है पॉइंट टू पॉइंट हम लोग बात करते हैं। तो इसके बारे में जो है हमारे देश में जो है अभी कोरोना को लेकर तो unemployment की स्थिति बहुत ख़राब हो ही गई है, लेकिन कोरोना से पहले भी unemployment थे और उससे बहुत पहले भी थे। तो इससे पहले के वीडियोज़ में मैंने जो पॉइंट्स कवर अप किए थे, उस पॉइंट्स में जो थे वो history of unemployment in India, present situation of unemployment in India, effect of unemployment in India, causes of unemployment in India, government work on unemployment in India and solution of unemployment in India. तो इन सब के बारे में मैंने बात की थी। और हमें unemployment को अलग-अलग पहलुओं से समझने की बहुत ज़रूरी है। देखिए, unemployment जो है सिर्फ हमारे और आपके, ये एक सिंगल पर्सन की प्रॉब्लम नहीं है, ये भारत के हर युवा की प्रॉब्लम है। और भारत का युवा ही भारत का सब कुछ है। भारत का युवा जो है वो रीढ़ का हड्डी है। अगर रीढ़ का हड्डी ना रहे तो शरीर काम नहीं करेगा। उसी तरह भारत का युवा अगर ठीक नहीं रहेगा तो हमारा भारत देश भी काम ठीक से नहीं कर पाएगा। तो हमें अपने युवा को ठीक करना बहुत ज़रूरी है और युवा को कोई और ठीक नहीं करेगा, युवा को जो है खुद ही अपने आप को ठीक करना होगा, फिर जाके देश को ठीक करना होगा।
तो मैंने आपको हिस्ट्री ऑफ unemployment में जो है इसके बारे में एक मूवी रिकमेंड करता हूँ। ये आपको देखना चाहिए। मूवी इंटरटेनमेंट पर्पस के लिए नहीं होता है। ये मूवी देखने से क्या होता है, उस समय के उस दौर के जो होते हैं वही दिखाया जाता है। तो नौकरी एक मूवी है नौकरी नाम से, जो किशोर कुमार उसमें हीरो है, एक्टिंग किए हैं, बहुत ही बेहतरीन एक्टिंग किए हैं। और वो जो मूवी है 1954 में आया था, आज़ादी के जस्ट कुछ साल बाद ही। और उसमें जो आप अगर वो मूवी जब देखेंगे ना तो आपको ऐसा लगेगा कि ये तो 94 का स्टोरी नहीं है, ये तो अभी का स्टोरी है, 2021 का स्टोरी है, वर्तमान का स्टोरी है। आपको ऐसा महसूस होगा। और इससे अभी जो है हाल फिलहाल में आप सुन ही रहे होंगे जो हर सेक्टर में अभी जॉब लॉसेस हो रहे हैं। ये कोविड को लेकर तो टूरिज़्म सेक्टर सब में तो बहुत ही बुरा हालत है। अभी जस्ट अट्ठाईस अट्ठाईस तारीख को एक न्यूज़ आया था, उसमें बताया गया था, बताया गया है कि 21 मिलियन के आसपास जो है टूरिज़्म इंडस्ट्री में जो है लगभग 2 करोड़ टूरिज़्म इंडस्ट्री में जॉब गए हैं। तो इन सब के बारे में जो है अब हिस्ट्री जो है हमारे देश में जो unemployment का हिस्ट्री जो है वो बहुत पुराना है और कम और ज़्यादा हर सरकार की ये एक मुसीबत रही है जो इसे दूर करना। और अभी जो है unemployment की भयावह स्थिति है। इसके बाद जो आता है वो आता है present situation of unemployment. Present situation जो unemployment का है वो आपका तो बहुत ही बदतर हालत है, बहुत ही बदतर हालत है। सी एम आई ई का एक रिपोर्ट जो आया था 2017-18 में, उसमें जो है बताया गया था जो पिछले 45 साल में सबसे ज़्यादा हाईएस्ट है unemployment रेट। और ये 2017-18 की बात है, तब तक कोरोना जी आए भी नहीं थे। और उसके बाद जो है ये तो रिपोर्ट जो आया है उसमें ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो काम करना चाहते हैं और उन्हें काम नहीं मिलता है। उस रिपोर्ट में ऐसा बताया गया था कि तकरीबन 5 करोड़ लोग ऐसे हैं जो काम करना चाहते हैं और काम नहीं कर पा रहे हैं। तो और ये मुझे ऐसा लगता है कि ये डाटा उससे बहुत ज़्यादा है। 5 ही करोड़ लोग ऐसा नहीं है जो काम करना चाहते हैं काम नहीं मिल पा रहा है, ज़्यादा लोग होंगे, या आप भी महसूस कर सकते हैं। और इससे का जो प्रभाव होगा वो बहुत ही बुरा प्रभाव होता है unemployment का, कोई भी अच्छा प्रभाव नहीं होता है। और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि अभी इन सब चक्कर में कोरोना सबको लेकर जो है अपना सेक्टर शिफ्ट कर गए हैं। गांव से, शहर से जो लोग जो है गांव गए थे छोड़ छाड़ के, वो जो इस सेक्टर में काम करते थे वो सेक्टर ही छोड़ दिए हैं, अभी दूसरा सेक्टर में काम करने लगे हैं। बहुत ज़्यादा तादाद में जो है एग्रीकल्चर सेक्टर में जो है हमारे देश में अभी जो है सब इन्वॉल्व हो गए हैं। और एग्रीकल्चर सेक्टर में अगर ज़्यादा लोग काम करने लगे तो इसका मतलब ये नहीं है कि जो प्रोडक्टिविटी बढ़ जा रहा है। पहले जहाँ तीन लोग मिलके एक काम करते थे, वहीं पे अभी दस लोग मिलके काम कर रहे हैं। तो लोग उसमें इन्वॉल्व है, लेकिन जो प्रोडक्टिविटी हो हो रही है, जो एक निचोड़ काम का निकलता है वो उतना ही निकल रहा है। ज़्यादा लोग लग जाने से कोई फ़ायदा नहीं हो पा रहा है बहुत ज़्यादा। अब बात करेंगे कि जो Effects of unemployment क्या है, प्रभाव। भारत में जो है unemployment जितना चल रहा है इसका प्रभाव क्या है। बहुत ही बदतर बदतर प्रभाव है, ये तो मैंने आपको बताया, भयावह प्रभाव है। और इसके जो प्रभाव होते हैं वो बेसिकली तीन लेवल पे आते हैं प्रभाव, इंडिविजुअल इफेक्ट, सोशल इफेक्ट और जो आता है जो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है वो हमारे देश को नुकसान होता है, इकोनॉमिकली इफेक्ट होता है। तो इंडिविजुअली इफेक्ट में क्या होता है, मैंने आपको पहले भी बताया कि युवा पे जो होते हैं वो सिर्फ अपने के अपने को पालने के लिए और अपना खर्चा निकालने के लिए नहीं होते, उनके पीछे बहुत सारे लोग होते हैं, चार पांच लोग तो कम से कम होते ही हैं जो उन पे डिपेंडेंट होते हैं, उनके फैमिली डिपेंडेंट होते हैं। और जब उनको कोई काम नहीं मिलेगा तो उनका घर ठीक से नहीं चल पाता है। तो इससे क्या होता है, युवा में डिप्रेशन आता है, वो अंडर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं, उनमें कॉन्फिडेंट रही नहीं रह जाता है, अपने आप को यूजलेस महसूस करने लगते हैं। और इन सबसे जो है वो गलत दिशा में जा, जाने का चांस उन, उनका बढ़ जाता है, वो गलत दिशा में जा सकते हैं, नशाखोरी करने लगते हैं, अल्कोहलिक हो जाते हैं, क्रिमिनल बन जाते हैं, क्राइम का रास्ता अपनाने लगते हैं। तो इन सबसे जो है समाज पे इफेक्ट आने लगता है। अब समाज में अगर क्रिमिनल्स बढ़ जाएंगे, नशाखोरी बढ़ जाएगा, तो समाज पे तो इफेक्ट आएगा ही ना, क्योंकि लोग से ही तो समाज बनते हैं और समाज से जो है देश बनता है। अब अगर लोग और समाज ठीक नहीं है तो देश कैसे ठीक हो सकता है। तो इन सबसे जो है इकोनॉमिकली इफेक्ट जो है वो होने लगता है। लॉसेस ऑफ आउटपुट होता है, देश जो कमा सकता था वो कमा नहीं पाएगा। इकोनॉमिक ग्रोथ जो है वो स्लो डाउन हो जाएगा। फिर दुनिया के सामने में हमारी भारत की क्या इज्जत रह जाएगी अगर भारत की अवस्था ठीक नहीं रहेगी, युवा का अवस्था ठीक नहीं रहेगा, यहाँ पे ग्रोथ नहीं होगा, तो दुनिया हमें किस नज़र से देखेगी? गलत ही नज़र से देखेगी। बगल में चाइना है, तो चाइना में भी तो हमारे भारत से तो ज़्यादा ही पॉपुलेशन है, फिर भी वहाँ का तो ग्रोथ रेट हमसे बहुत ज़्यादा अच्छा है। जीडीपी जो है वो कम होने लगेगा हमारे देश में। नेशनल इनकम जो हमारे भारत का है वो घट जाएगा, मिनिमम हो जाएगा। और ये सब तो है जो की पॉइंट्स हैं, और और भी बहुत तरह से इफ़ेक्ट, गंदा गंदा इफ़ेक्ट आने लगते हैं। और ये जो है बहुत ही हर प्रभाव unemployment का जो है, जो भी प्रभाव गिरता है वो बुरा ही प्रभाव गिरता है, कोई भी अच्छा प्रभाव नहीं गिरता है। और अच्छा प्रभाव हो भी कैसे, गिर भी कैसे सकता है, असंभव है। अब हम लोग बात करेंगे कि कॉजेज़ ऑफ unemployment. इस ये जो unemployment नाम का बीमारी फैल रहा है, इसका वजह क्या है? तो unemployment का जो वजह है वो सबसे जो बड़ी वजह है वो हमारे गवर्नमेंट का एक प्रॉपर प्लानिंग नहीं है। हमारे देश में कैसे एम्प्लॉयमेंट को बढ़ाया जाए, कैसे ठीक किया जाए, कैसे युवा को रोज़गार दिया जाए, कैसे उसे बढ़ावा दिया जाए, उसे कुछ काम दिया जाए, उसे एक इंपॉर्टेंट बनाया जाए, इस चीज़ के लिए एक प्रॉपर प्लानिंग नहीं है। और अगर है भी तो इस पे काम नहीं होता है, तो एक प्रॉपर प्लानिंग नहीं है। फिर जो आता है, हमारे युवा में स्किल नहीं है। हमारे युवा के पास तो डिग्री बड़ी बड़ी है, लेकिन उन्हें आता कुछ भी नहीं है, तो उनके पास जो है प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं है। तो उन्हें जो है प्रैक्टिकल नॉलेज पहले लेना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट, दिन पे दिन जो है टेक्नोलॉजी एडवांस होते जा रहा है और उस हिसाब से लोग जो है उस टेक्नोलॉजी के हिसाब से अपने आप को ढाल नहीं पा रहे हैं। ढाल नहीं पा रहे हैं मतलब क्या, सीख नहीं पा रहे हैं। जब टेक्नोलॉजी को सीखेंगे, टेक्नोलॉजी को तो छोड़ा नहीं जा सकता है, टेक्नोलॉजी को तो साथ में ही लेके चलना पड़ेगा। तो टेक्नोलॉजी को अब सीखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, तब जाके होगा। फिर जो आता है वो अभी किसान का बेटा किसान नहीं बनना चाहता है। रूरल जो एरिया है वहाँ से जो है unemployment, वहाँ पे अपना किसानी करना नहीं चाहते, उन लोगों का इनकम ठीक से नहीं होता है, तो इसीलिए वो लोग शहर का तरफ माइग्रेट कर रहे हैं। और अगर सब शहर में ही आएगा तो फिर गांव में कौन रहेगा? तो सब बैलेंस लेके चलना होता है। तो इन सब के लिए पहले जो है गांव, ग्रामीण जो इलाका है वहाँ पे उन्हें रोज़गार देना पड़ेगा, वहाँ वहीं पे उनका जो है काम बन जाए, उन्हें कहीं जाने की ज़रूरत ना पड़े, जो जहाँ है वहीं पे उन्हें काम मिले।
और इसके बाद जो आता है वो ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। हमारे देश में जो है आउटडेटेड एजुकेशन सिस्टम चला आ रहा है, दादाजी के टाइम का एजुकेशन सिस्टम चले आ रहा है। तो अपने लोग को जो है पहले दादाजी का जो टाइम का जो एजुकेशन चले आ रहा है, इसे पहले जो है अभी थर्ड जनरेशन का एजुकेशन बनाना पड़ेगा, एडवांस एजुकेशन बनाना पड़ेगा, एजुकेशन में रिफॉर्म्स लाने होंगे, बेहतर एजुकेशन, उसमें जो है प्रैक्टिकल ट्रेनिंग को बढ़ावा देना होगा, थ्योरेटिकल को कम और प्रैक्टिकल को ज़्यादा देना पड़ेगा, उन्हें स्किल्ड बनाना पड़ेगा। अभी नए टाइम में नया एजुकेशन सिस्टम के हिसाब से काम करना पड़ेगा, तब जाके काम बनेगा। और स्मॉल और मीडियम जो स्केल के बिजनेसेस है, छोटे मझोले बिजनेस, उसे जो है बढ़ावा देना पड़ेगा। जो कर रहे हैं उन्हें सपोर्ट करना होगा और, और जो नहीं कर रहे हैं तो उन्हें जो है लोन के माध्यम से, इजी लोन के माध्यम से, जो आसानी तरीक़ा से उन्हें मिल जाए, ऐसे लोन के माध्यम से जो है उन्हें सपोर्ट देना होगा, ताकि कोई भी अपना छोटा मोटा दुकान खोल पाए, कोई छोटा मोटा बिजनेस कर पाए। जो कर रहे हैं, ऑलरेडी कर रहे हैं पहले से, उन्हें बढ़ावा मिले, वो बड़ा स्केल पे कर पाए, तभी तो वो खुद भी अपने खुद भी रोज़गार माने मिलेगा उनको, और भी साथ में कुछ लोग दो चार पाँच दस लोग को रखेंगे, तो इस हिसाब से काम होगा। तो सरकार को जो है छोटे और मझोले बिजनेस को जो है बढ़ावा देना होगा। कैपिटल इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। हमारे देश में जो है कैपिटल इन्वेस्टमेंट नहीं हो रहा है, पैसा पूंजी फंसाना पड़ेगा सरकार को, तब जाके इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाने पड़ेंगे, इंडस्ट्रीज लगाने पड़ेंगे। और जो क्या होते हैं हमारे प्राइमरी सेक्टर जो है, जो एग्रीकल्चर में आता है, फिर आता है इंडस्ट्री और फिर आता है सर्विस सेक्टर, इन तीन सेक्टर में जॉब होते हैं। तो एग्रीकल्चर सेक्टर में तो प्रधानता हमारे देश में है ही, और मैन्युफैक्चरिंग को हमारे देश में बढ़ावा नहीं मिला है, ना इतिहास में मिल रहा है, ना मिला है और ना ही अभी मिल रहा है। तो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री को बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री जो होते हैं वहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा मैन पावर का रिक्वायरमेंट आता है, तो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री को बढ़ाना पड़ेगा। और फिर जो है सर्विस सेक्टर में जाना होगा। तो पहले जो है एग्रीकल्चर को बहुत अच्छा करो, वहाँ का इनकम बढ़ाओ, फिर मैन्युफैक्चरिंग और फिर सर्विस सेक्टर में जाना है। तो ये सब जो हो गए वो Effects of unemployment हो, सॉरी कॉजेज़ ऑफ unemployment हो गए। अब हम बात करेंगे कि जो ये सब जो हम लोग बात कर रहे हैं तो ये सब बात सरकार को भी पता है। तो सरकार के पास बड़े-बड़े दिग्गज लोग बैठे हुए हैं उन्हें दिमाग देने के लिए, तो ये सब बात उन्हें भी पता होती है, तो वो भी अपने लेवल पे कोशिश करते हैं जो इसे ठीक किया जाए। अब क्यों नहीं होता है ये वही लोग जाने।
तो इसके लिए जो कुछ कुछ योजनाएँ सरकार लाती है, जैसे कि पीएम रोजगार सृजन, ये 2008 में आया था। फिर सेल्फ एम्प्लॉयड के लिए भी बहुत सारे योजना लाए थे, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन, राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन, पीएम रोजगार प्रोत्साहन योजना, मनरेगा योजना, make in India, startup India, stand up India, बड़े बड़े नाम हैं। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, पीएम युवा योजना, प्रधानमंत्री युवा योजना, प्रधानमंत्री कौशल केंद्र, दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल्य योजना, जम्मू कश्मीर के युवा के लिए हिमायत योजना, नक्सल प्रभावित लोगों के लिए जो है उसके लिए रोशनी योजना, और भी बहुत सारी योजना है। तो योजना तो हम देख रहे हैं कि ये तो धड़ल्ले से आ रहे हैं, लेकिन इनका हो क्या रहा है योजना का पता नहीं, शायद पेपर पे ही एग्जिस्ट कर रहा है। फिर आते हैं सॉल्यूशन। सॉल्यूशन भी उनके पास है, सरकार के पास। तो इसके कुछ जो पॉइंट आउट जो बड़े बड़े दिग्गज लोग जो हैं वो लोग जो बताते हैं वही बता रहा हूँ। तो इसका जो सॉल्यूशन जो होते हैं, तो सबसे पहले जो है स्मॉल और मीडियम जो स्केल बिजनेसेस है उसे इस्टेब्लिश करना होगा, उसे लगा माने बढ़ावा देना होगा, जो कर रहे हैं उन्हें सपोर्ट करना होगा। इससे लोग सेल्फ सेल्फ एम्प्लॉयड होंगे और रोज़गार को कमाई का उनका एक साधन बनेगा, रास्ता बनेगा। वोकेशनल और टेक्निकल ट्रेनिंग, लोगों को जो है वोकेशनल और टेक्निकल ट्रेनिंग देना होगा। टेक्निकल एडवांसमेंट हो रहा है तो इस हिसाब से टेक्निकल उन्हें सिखाना होगा, स्किल्ड बनाना होगा। इंडस्ट्री और इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसे जो है उसमें इन्वेस्टमेंट सरकार को करना होगा। इंडस्ट्री नए नए लगाने पड़ेंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाना पड़ेगा, उससे रोज़गार जो है जनरेट होगा, एम्प्लॉयमेंट। इंटर्नशिप प्रोग्राम होगा। लोगों के पास डिग्री है, पढ़ लेते हैं, काम कर लेते हैं, उन्हें प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं होता है, तो इसके लिए जो है इंटर्नशिप प्रोग्राम करना होगा ताकि लोग जो है अपने थियोरेटिकल नॉलेज होने के बाद वो अपना प्रैक्टिकली कहीं काम करके उनके पास प्रैक्टिकल नॉलेज आ जाए। तो इसके लिए इंटर्नशिप प्रोग्राम करना होगा। सेल्फ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी को बढ़ाना होगा। सरकार को कुछ ऐसे ऐसी योजनाएँ, ऐसे ऐसी नीतियाँ लानी पड़ेगी जिससे लोग जो है सेल्फ एम्प्लॉयड हो, वो खुद ही से कुछ काम करके कुछ अपना रोज़गार कर पाए, तो इसके लिए बढ़ावा देना पड़ेगा। फिर जो है जीडीपी को बढ़ाना पड़ेगा, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, इसको जो है बढ़ाना पड़ेगा। तो ये बढ़ेंगे तो काम होगा, तभी बढ़ेगा और तब जाके जो है अपना रोज़गार भी आएगा। स्पेशल एम्प्लॉयमेंट प्रोग्राम, जैसे कि ग्रामीण विकास योजना जो है, मनरेगा ई टी सी जो है, इन सबको जो है बढ़ावा देना होगा। इस ओकेजनल सीजनल जो काम सब वगैरह होते हैं, ये रूरल इंडिया में ज़्यादातर होता है, ग्रामीण इलाका सब में, तो इसके लिए जो है बढ़ावा देना पड़ेगा। एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज सरकार का एक तरह का जॉब पोर्टल है जहाँ पे लोग अपना एजुकेशन, अपना स्किल सब अपडेट करते हैं, वहाँ काम आने से वहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट किया जाता है। तो ये बड़ा ही इनएक्टिव फेज पे काम करता है, ठीक से काम नहीं करता है, तो इसे जो है स्ट्रांग बन, मजबूत बनाना पड़ेगा ताकि जो है ये काम कर पाए। रिफॉर्म ऑफ एजुकेशन, दादाजी का टाइम का एजुकेशन को छोड़ के नए ज़माने का एजुकेशन को अपनाना पड़ेगा। और प्रॉपर प्लानिंग, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सरकार को जो है एक प्रॉपर इफ़ेक्टिव सही तरीका, सही जो काम कर, कारगर जो प्लानिंग हो, नीति हो, उसे जो है एक प्रॉपर प्लानिंग सरकार को करना होगा। ये करने से ठीक होगा ही। तो ये सब हम लोगों ने बात कर लिया, हिस्ट्री ऑफ unemployment, फिर ये present situation of unemployment, effects of unemployment, causes of unemployment, government work for employment, और लास्ट में हम लोगों ने बात की solution of unemployment in India. तो इन सब के बाद जो है ये सब तो हम लोगों ने सिर्फ एक ओवरऑल ऊपर ऊपर से एक हाईलाइट पॉइंट किए हैं। तो ये तो हम लोगों ने जाना, ये आप में से भी बहुत लोगों को ये बात पता होगा, और लेकिन इससे जो है ये तो हम लोगों ने बात करी है, हम भी जानते हैं, लेकिन जैसा कि मैंने पहले भी कहा, ये हमारी और आपकी ये किसी एक युवा की प्रॉब्लम नहीं है, ये हमारे पूरे भारत देश में जो है वो हर युवा की, घर घर का ये कहानी है। तो जब ये सारे युवा की प्रॉब्लम है, सारे युवा की ये समस्या है, तो इसे सब युवा को साथ में मिल के समाधान करना होगा। कोशिश भी करते हैं। अभी कुछ महीने पहले जो है हैशटैग मोदी रोज़गार दो चलाया था, बहुत अच्छा तरह से ट्वीट्स भी हुए थे उसमें, वो हैशटैग बहुत कामयाब रहा था, लेकिन कोई काम नहीं आ पाया, जस का तस जैसा का तैसा ही सिचुएशन रह गया। तो इन सबसे नहीं, एक इफ़ेक्टिव तरीक़ा से इसके बारे में आप भी सोचें, अपने दोस्तों में इस बात की चर्चा करें, अपने में डिस्कस करें जो क्या हो सकता है। चुप ना रहें, कहीं समय बर्बादी इधर उधर में ना करके उसको कैसे समाधान किया जाए इस बारे में सोचें, तभी जाके जो है सही तरह से काम होगा। जब सब युवा एक साथ मिलेंगे, जब सबकी समस्या है तो सबको साथ में मिलके ही इसे समाधान करना होगा। सब मिलेंगे, सब अपना सोचेंगे क्या किया जा सकता है, कैसे होगा, सब अपनी अपनी आइडिया जो उनके पास सॉल्यूशन होंगे वो अपने एक्सचेंज करेंगे आपस में, तब जाके जो है कुछ हो सकता है। तो ये सब मैंने तो जितना अपने रिसर्च में ये सब पाया, वो मैंने आपके साथ से। इसके अलावा भी आपके पास भी कुछ आइडियाज़ होंगे, कुछ सॉल्यूशन होंगे जिसे कैसे दूर किया जा सकता है। सरकार को दोष ना देखिए, दोष तो गलती तो है सरकार का, लेकिन दोष देने से ही अगर हम लोग चुप हो जाएंगे तो उससे तो सॉल्यूशन नहीं ना होगा, तो उसको जो है ठीक करना होगा। तो खुद भी हम अपने लेवल पे भी तो काम कर ही सकते हैं ना, तो हमें अपने लेवल पे क्या कर सकते हैं। तो ये अगर आपके पास भी कुछ आइडिया आते हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और साथ ही साथ जो है सरकार की बहुत सारी पोर्टल्स हैं, वहाँ पर भी आप अपना बात रख सकते हैं, अपना लेटर्स वगैरह लिख सकते हैं। तो कम से कम अगर आपके पास कुछ आइडिया आता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, ताकि मुझे भी जो है एक नया अपडेशन मिलेगा, मैं भी कुछ अपग्रेड होऊंगा, मुझे भी समझ में आएगा। तो I am sure ये आपको कुछ ठीक लगा होगा, तो ज़रूर अपनी राय कमेंट सेक्शन में बताएं। अगर आपके पास कुछ सॉल्यूशन है तो तो ज़रूर बताएं, अच्छा होगा मेरे लिए भी, आपके लिए भी, और हमारा प्यारा प्यारा भारत के लिए भी। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।